हेलो दोस्तों कैसे आप सभी तो दोस्तों आप देख रहे हैं ये है मचली पकड़ने का हुक और ये हुक बहुत जवरदस्त हुक होता है दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये लोहे का है और स्टील में भी आते हैं ये हुक और इससे जो एक बार मचली उलज गई ना दोस्तों नहीं तो आपकी डोर यहां से तूट सकती है, हुक भी तूट सकता है लेकिन जो है मजबूत हुक लेना चाहिए, यह देखिए मैं चारा इसमें लगा रहा हूँ, इस परकार से आपको चारा लगाना है दोस्तु, जो भी मचली आप पकड़ना चाहते हैं, जैसे मांगूर मच मांगूर मचली पकड़ने के लिए आप सिकार पे जा रहे हैं, तो जो चारा है उसका क्या तरीका होता है, यह देखिए, इस परकार से आपको चारा लगाना है दोस्तो, देख लीजिएगा, चारा लगाने के कई विदिह होती है दोस्तो, एक तो जैसे काजू टाइब होता यह मांगूर मचली पकड़ने के लिए हम चारा लगा रहे हैं तो मांगूर मचली पकड़ने के लिए आप इस ट्रीक का इस्तमाल करके हमें बता सकते हैं दोस्तों कि किस प्रकार से जो है मांगूर मचली जो एकडम से चारे को निगल जाती है तो यदि आपका हुक चारे से ब आपको हुक को पूरा धक देना हैं धकने के बाद ही आप जो हे तालाब के अंदर फ्या किएगा नहीं तो जो है मचली आपके चारे को नहीं पगड़ेगी दोस्तों क्योंकि पहली बार ही पकड़ते ही मचली एक बार जाजती है परक्ती है कि वही क्या है ये कैसे है वो तभी ही चारे को निगलते है दोस्तो आप ये देख सकते हैं मैंने पूरा हुक ढग दिया है देख सकते हैं और मैंने ये जो चारा है मांगूर पकड़ने का यह आटा आटा है जो अपने घर के अंदर ही मिल जाता है बिस्कुट और हनी थोड़ा और थोड़ा अंडा इस्तमाल गया है दोस्तों आप इसमें देख रहे हैं बड़ा यह तालाब है हमारे तरफ इसमें काफी मांगूर मशली हैं बड़ी-बड़ी म रखे हैं और गास के अंदर ही आप यहां बहा सप्सिकार करते है तो ज्यादा बैटर रहेगा दोस्तों तो अश्प आप समजबाएं होंगे वीडियो लाइक चेर सब्सक्राइब बड़्त